क्या गुप्त चुनावी चंदा स्कीम आज़ाद भारत के इतिहास का भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा घोटाला है? क्या प्रधानमंत्री NarendraModi अब भी यह दावा कर सकते हैं कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी है? क्या आज़ाद भारत के इतिहास में जितने भी वित्त मंत्री रहे हैं, स्वर्गीय अरुण जेटली तमाम वित्त मंत्रियों में अब एक ऐसे स्थान पर जगह पा रहे हैं जिसके चलते उन्हें सलीके से याद नहीं किया जाएगा। आखिर गुप्त चुनावी चंदा स्कीम्स पर मोदी सरकार के मंत्री क्यों खामोश हैं? सवाल यह भी कि क्या गुप्त चुनावी चंदा स्कीम एजेंसीज द्वारा भाजपा के लिए औद्योगिक घरानों को ब्लैकमेल करने का ज़रिया बन गया था, वसूली करने का ज़रिया बन गया था? क्या गिरफ्तारी से बचने के लिए, एजेंसीज की मार से बचने के लिए औद्योगिक घराने गुप्त चुनावी चंदा दे रहे थे? न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आज़ाद हैं तेरे। मगर सबसे पहले मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री NarendraModi अपनी रैलियों में क्या बोलते हैं, किस तरह से वो खुद को गारंटी बताते हैं। सुनिए उन्होंने क्या कहा था।
साथियों, मोदी की गारंटी का मतलब क्या होता है? आज पूरा हिंदुस्तान जानता है, अरे पूरी दुनिया भी मानती है कि मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी।
आज मैं प्रधानमंत्री NarendraModi से सवाल करना चाहता हूँ, आप जिस आत्मविश्वास के साथ इस गारंटी की बात कर रहे हैं, गुप्त चुनावी चंदे को लेकर जो आंकड़े सामने आए हैं वो होश उड़ा देने वाले हैं। सबसे पहले आंकड़े क्या है वो मैं आपको बताता हूँ, जिसका ज़िक्र मैं अपने अन्य कार्यक्रमों में कर चुका हूँ, मगर आप में से जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए यह आंकड़ा जिस पर आपको गौर करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको यह बतलाना चाहूँगा कि किस राजनीतिक दल को कितना पैसा मिला। भाजपा को मिला 6060 करोड़ इक्यावन लाख रुपए, तृणमूल Congress को मिला 1609 करोड़ तिरपन लाख रुपए, Congress को मिला 1421 करोड़ सत्तासी लाख रुपए, बीआरएस को मिला 1214 करोड़ इकहत्तर लाख रुपए और बीजेडी को मिला 775 करोड़ 50 लाख रुपए। दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि असली जो खेल है वो इन आंकड़ों से पता चलता है कि किस औद्योगिक समूह ने कितना पैसा दिया। लॉटरी किंग सैंटियागो मार्टिन ने पैसे दिए 1368 करोड़ रुपए। एक ऐसी कंपनी जिसका ऑपरेटिंग राजस्व सिर्फ़ 500 करोड़ था, वो 1368 करोड़ रुपए दे रहा है।
Megha engineering and infrastructure limited ने दिए नौ सौ छियासठ करोड़ रुपए। कई जगह पर यह आंकड़ा 980 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। इत्तेफाकन मेघा इंजीनियरिंग जो है, ये वो कंपनी है दोस्तों, जो न्यूज़ चैनल टीवी नाइन की मालिक भी है। यानी कि एक न्यूज़ चैनल के मालिक Secret Electoral Bonds के ज़रिए पैसे दे रहे थे और कहीं ना कहीं इसके बदले में उन्हें फ़ायदा भी मिल रहा था, उसकी मैं चर्चा कुछ देर बाद करूँगा। मगर सबसे पहले मोदी सरकार के मंत्रियों से मेरा सवाल कि आप मुद्दे को भटकाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि SmritiIrani, संबित पात्रा और AmitShah क्या कह रहे हैं। सबसे पहले AmitShah का यह बयान आपकी स्क्रीन पर। देशवासियों को राहत देते हुए प्रधानमंत्री श्री NarendraModi ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में दो रुपए प्रति लीटर की कटौती करने का निर्णय लिया है। मोदी जी के प्रयासों से देश में पेट्रोल के दाम में पिछले ढाई सालों में करीब पंद्रह रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम में लगभग सत्रह रुपए प्रति लीटर की कमी आई है। AmitShah यह कह रहे हैं, SmritiIrani भी वही बात कह रहे हैं, आम जनमानस को राहत पहुँचाने की दिशा में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में दो रुपए की कटौती, इस निर्णय का स्वागत। संबित पात्रा वही बात कह रहे हैं, दो रुपए प्रति लीटर की कटौती। मगर साहब मजाल है इनमें से कोई भी Secret Electoral Bonds को लेकर चर्चा कर रहा हो। इन्हें भूल जाइए, इनका तो काम है मुद्दों को भटकाना, क्योंकि ये भाजपा से जुड़े हुए हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूँ इनके प्री कल प्राइम टाइम में क्या कर रहे थे। मुश्किल से इंडिया टीवी ने कवर किया, मगर सतही लेवल पर। बाकी न्यूज़ चैनल्स विपक्ष को ही गाली दे रहे थे, Secret Electoral Bonds पर नहीं, अन्य मुद्दों पर। किस तरह से, ये देखिए। सबसे पहले अंबानी का न्यूज़ चैनल 2024 के चुनाव से पहले आ गया सीएए। न्यूज़ 18 में देश का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल, जनता खफा या ईवीएम बेवफा, ईवीएम चुनाव आयुक्त और एक देश एक चुनाव से जुड़े Congress के तीन सवाल, वाजिब या सियासत। फिर एक और वाहियात पत्रकार जी न्यूज से, शरणार्थी घुसपैठिए कैसे, जी न्यूज 24 में सीएए और टाइम्स now नव भारत, सीएए पर AmitShah और खुद आप नेताओं ने खोल दी केजरीवाल की पोल। जैसे कि मैंने आपको बताया, इनमें से कोई भी Secret Electoral Bonds को लेकर चर्चा नहीं कर रहा। सरकार मुद्दे को भटका रही है और गोदी मीडिया क्या कर रहा है दोस्तों, आपके सामने साफ तौर पर दिखाई दे रहा है, जबकि आंकड़ों में साफ है कि भाजपा को सबसे ज्यादा पैसे मिले और इसके अलावा जिन धन्ना सेठों ने पैसे दिए उस पर भी सवाल उठ रहा है। इस आंकड़े पर गौर कीजिए दोस्तों, नौ सौ छियासठ करोड़।
मेघा इंजीनियरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने Secret Electoral Bonds के जरिए इतने पैसे पॉलिटिकल पार्टीज को दिए। अभी यह जानकारी सामने नहीं आई है कि किस पॉलिटिकल पार्टी को इन्होंने कितने पैसे दिए, मगर मेघा को कितना फायदा हुआ वो मैं आपको बताता हूं एक एक करके आपके स्क्रीन पर। Megha Engineering beats L and T to bag 14,400 crore Thane Borivali twin tunnel project, जिसकी कीमत 14,400 करोड़ है, वो मेघा को मिला। उसके बाद देखिए साहब, जो इन्हें प्रोजेक्ट मिला था उसके नीचे की तारीख देखिए, 12 मई 2023, और इन्होंने 11 अप्रैल 2023 को चुनावी चंदा दिया 966 करोड़ रुपए, यानी कि 11 अप्रैल 2023 को मेघा इंजीनियरिंग 966 करोड़ रुपए के electoralbonds खरीदते हैं, चंदा देते हैं, और उसके एक महीने बाद आपके स्क्रीन पर दोस्तों उन्हें मिल जाता है कॉन्ट्रैक्ट 14,400 करोड़ का। सवाल यही किया जा रहा है, कहीं ये क्विड प्रो कुओ तो नहीं है, यानी कि मैं आपकी सेवा करता हूं, बदले में आप मेरी सेवा करें। बात वहां नहीं रुकती दोस्तों, आगे देखिए। 3,621 करोड़ का बुलेट ट्रेन स्टेशन प्रोजेक्ट, ये किसको मिला? MEIL यानी मेघा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, और साथ में हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी। फिर देखिए, मंगोलिया में 5,400 करोड़ का प्रोजेक्ट मिला मेघा को। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, ऐसा क्यों? और सबसे बड़ी बात, तेलंगाना का KLIS project, यह एक री इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट था, और खुद मोदी सरकार की एजेंसी यह कह रही थी कि मेघा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने 4 गुना ज्यादा प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है वो पेश किया। यह मोदी सरकार की सीएजी कह रही है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि जब सीएजी ने इस कथित घोटाले की तरफ इशारा किया तो क्या मेघा पर कोई कार्रवाई हुई? नहीं, उल्टा नितिन गडकरी ने मेघा की तारीफ की थी संसद के अंदर। यह तो बात मेघा की हो गई। अब हम बात करते हैं फ्यूचर गेमिंग की, लॉटरी किंग सैंटियागो मार्टिन की। क्या आप जानते हैं दोस्तों, उनके बेटे भाजपा में शामिल हो जाते हैं और आप देख सकते हैं उनके बेटे हैं होसे चार्ल्स मार्टिन। यहां पर वो बाकायदा निर्मला सीतारमन के साथ मुलाकात कर रहे हैं और होजे चार्ल्स मार्टिन जो कि सैंटियागो मार्टिन के बेटे हैं, वो सैंटियागो मार्टिन जिसकी कंपनी ने करोड़ रुपए भाजपा को दिए, वो क्या बोल रहे हैं? On behalf of AIFLTAI had a productive meeting with Honorable Finance Minister Nirmala Sitharaman ji and discussed unlocking lottery industry's potential in India. We hope to create 5 crore plus jobs and livelihood for the underprivileged. यहां पर सैंटियागो मार्टिन का बेटा वित्त मंत्री से मुलाकात कर रहा है। जिस कंपनी का ऑपरेटिंग राजस्व 500 करोड़ है, वो 1368 करोड़ रुपए गुप्त चुनावी चंदे कैसे खरीद सकता है और दान कैसे कर सकता है? और सबसे बड़ी बात, 2019 से फ्यूचर गेमिंग पर एजेंसीज की कार्रवाई शुरू होती है। 2019 से कार्रवाई चलती है और 2022-23 में उनके 400 करोड़ की संपत्ति को ईडी अटैच कर देती है, जब्त कर देती है। अब आप यह कह सकते हैं कि चंदा देने के बावजूद उनकी संपत्ति को अटैच किया, मगर क्या सैंटियागो मार्टिन को गिरफ्तार किया गया? उनके बेटे भाजपा में क्यों शामिल हो गए? ये तमाम सवालात हैं, इसलिए मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा कि प्रधानमंत्री NarendraModi की जो गारंटी की स्कीम है, जो गारंटी की बात करते हैं, वो आज पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है। इसीलिए मैं सवाल उठा रहा हूं कि क्या गुप्त चुनावी चंदा आजाद भारत के इतिहास का भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा मामला है? आखिर क्यों मोदी सरकार इस मामले को छुपाने की कोशिश कर रही थी? आखिर क्यों राष्ट्रीय बैंक एसबीआई ने झूठ बोला कि हम 30 जून से पहले जानकारी नहीं दे सकते, मगर जैसे ही सुप्रीम कोर्ट फटकार लगाती है तो 12 मार्च को ये सारी जानकारी जो है वो सामने आ जाती है। सवाल तो किए जाएंगे ना, क्या इस मुद्दे से मोदी सरकार बच सकती है? क्या एसबीआई पर दबाव बनाया गया था मोदी सरकार द्वारा झूठ बोलने के लिए? स्वाभाविक सी बात है, इसका जवाब हां है, क्योंकि एसबीआई मोदी सरकार के अंतर्गत काम करती है। और सबसे बड़ी बात, सेरम इंस्टीट्यूट के आदार पूनावाला यहां प्रधानमंत्री से मिल रहे हैं। आप जानते हैं 2021 में उनकी वैक्सीन कोविशील्ड सामने आती है और इन आंकड़ों के मुताबिक, रॉयटर्स की इस पड़ताल के मुताबिक, अगले ही साल सेरम इंस्टीट्यूट भाजपा को बावन करोड़ का चंदा देता है Secret Electoral Bonds के जरिए। तीन मिसाल मैंने आपको दी है, Megha engineering infrastructure limited, future gaming की और तीसरा सेरम इंस्टीट्यूट की। मैं ये नहीं कह रहा हूं ये भ्रष्टाचार के मामले हैं, मगर यहां दिखाई दे रहा है बाकायदा कि दबाव था।
क्या चुनावी चंदा देने की एवज में फ़ायदा हुआ? और सबसे बड़ी बात, दो कंपनियों की मैं बात करना चाहूँगा, औरबिंदो और शिरडी साई इलेक्ट्रिकल्स। शिरडी साई इलेक्ट्रिकल्स के दफ्तरों पर रेड पड़ती है और उसके अगले महीने वो लोग चुनावी चंदा देते हैं। अब ये चुनावी चंदा किस पॉलिटिकल पार्टी को गया, ये सामने आना चाहिए ना। उसी तरह से औरबिंदो, औरबिंदो के मालिक को गिरफ़्तार कर लिया जाता है और अगले ही महीने वो चुनावी चंदा देते हैं। अब ये पैसा किसको गया, ये भी तो सामने आना चाहिए ना। इसीलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ कि आज़ाद भारत के इतिहास का यह सबसे बड़ा स्कैम है। अरुण जेटली जो अपने दफ्तर में बैठ के तमाम न्यूज़ चैनल्स को कंट्रोल किया करते थे, आज वो हमारे बीच नहीं है, मगर यही वो व्यक्ति है अरुण जेटली जो ये स्कीम लेकर आए थे। याद कीजिए, जब ये स्कीम लेकर आए थे तो इसका विरोध रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किया था, चुनाव आयोग ने किया था। यह बात अलग है कि बाद में इन्होंने यू टर्न ले लिया, चुनाव आयोग ने तो ले ही लिया, मगर याद कीजिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन उर्जित पटेल, इन्होंने वक्त से पहले अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। ये सब क्या हो रहा है दोस्तों? हम इन मुद्दों को लेकर अपनी आँखें मूंदे कैसे रह सकते हैं? प्रधानमंत्री NarendraModi इस मुद्दे पर कटघरे में हैं, उन्हें जवाब देना होगा। 2014 से पहले जब भी भ्रष्टाचार का कोई मामला आता था तो हम उसकी चर्चा करते थे, न्यूज चैनल्स सरकार को कटघरे में रखते थे, मगर यह खबर ही गायब है, खबर ही पूरी तरह से गायब है। क्या मजाक बना रखा है न्यूज चैनल्स ने? ऐसे में क्या न्यूज चैनल्स पर विश्वास किया जा सकता है? अजीब और गरीब बात कि इनमें से एक न्यूज चैनल की जो मालिकाना कंपनी है उसने खुद 900 करोड़ से ज्यादा Secret Electoral Bonds खरीदे हैं, चंदा दिया है। ये तमाम मुद्दे हैं जिससे आप मुँह नहीं मोड़ सकते, इनकी बात की जानी चाहिए। प्रधानमंत्री को सामने आना होगा, इस पर जवाब देना होगा। मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस तरह से संबित पात्रा, SmritiIrani और AmitShah पेट्रोल और डीजल के दाम कम होने की बात कर रहे हैं, असली मुद्दे पर नहीं जा रहे हैं, उसी तरह से प्रधानमंत्री से भी जवाब की उम्मीद नहीं की जा सकती, जो अपने आप में कितना बड़ा दुर्भाग्य है। मगर हकीकत यह है दोस्तों कि BJP पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।